जय हिंद दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं ठीक होंगे। देखिए दोस्तों, अभी चल रहा है October 2022 का महीना चल रहा है और इस महीने चार नई सरकारी वैकेंसी निकल के आ चुकी है, जिसके लिए आप फॉर्म भर सकते हैं। इस पे टेंथ लेवल का भी वैकेंसी है, ट्वेल्थ का भी है और ग्रेजुएशन वालों के लिए भी वैकेंसी होने वाला है। और यदि आपने कुछ एक्स्ट्रा डिप्लोमा सर्टिफिकेट हासिल किया है तो आपके लिए भी वैकेंसी है। तो आपको पूरी ए टू जेड हम जानकारी देंगे कि कौन कौन भर सकता है, कब से कब तक भर सकते हैं। ऐसे तो October 2022 में आप फॉर्म को भर सकते हैं, लेकिन कुछ वैकेंसीज ऐसी हैं जिसके लिए नवंबर तक फॉर्म चलेगा, तो नवंबर तक भी आप फॉर्म भर पाइएगा। तो आपको पूरा ए टू जेड हम समझा देंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं, लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए सबसे पहली वैकेंसी ध्यान दीजिएगा, इधर हम लिखे हैं विभाग, सब में विभाग लिख दिए, ठीक है, आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। सबसे पहले देखिए विभाग लिखे हैं वन दरोगा, ठीक है, जिसको कहते हैं एसआई, एसआई माने सब इंस्पेक्टर। तो ये जो वैकेंसी निकाला गया है ये वन विभाग की तरफ से निकाला गया है, यानी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की तरफ से दरोगा पद के लिए वैकेंसी निकाला गया है, यानी वन विभाग में आप दरोगा बनिएगा, सब इंस्पेक्टर, ठीक है। और ये जो वैकेंसी निकाला गया है दोस्तों, इसको ऑल इंडिया के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपका जॉब जो होगा वो यूपी में होगा। ये वैकेंसी निकाला गया है उत्तर प्रदेश में, ठीक है, लेकिन ऑल इंडिया के स्टूडेंट इसके लिए एलिजिबल है, आप फॉर्म को भर सकते हैं। तो विभाग क्या हो गया, वन दरोगा एसआई। पद की बात करें तो टोटल 701 पद है, 701 पोस्ट के लिए आपका टोटल वैकेंसी निकला है, ठीक है। चलिए इसके बाद देखेंगे अप्लाई डेट। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, 17/10 से इसका ऑनलाइन चालू होगा, 17 October 2022 से इसका ऑनलाइन शुरू होगा और चलेगा 6 नवंबर 2022 तक, 6/11/2022 तक आप ऑनलाइन फॉर्म भर पाइएगा। एज लिमिट की बात करेंगे, उम्र सीमा कितना से कितना होना चाहिए, तो देखिए आपका एज का जो गिनती किया जाएगा वो 1 जुलाई 2022 से आपका एज काउंट होगा। 1 जुलाई 2022 को आपका एज होना चाहिए 21 से लेकर के 40 साल। कितना होना चाहिए दोस्तों, 21 से लेकर के 40 ईयर्स। बाकी यदि आप एस सी एस टी हैं तो 5 साल की उम्र में छूट मिलेगा, और यदि आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आपको उम्र में 3 साल का छूट मिल जाएगा। अप्लाई फी का बात करेंगे तो ओनली 25 रुपया इस पे अप्लाई फी लगेगा, ज्यादा पैसा इस पे नहीं लगेगा। सभी को एस सी एस टी, महिला, पुरुष, जनरल, ओबीसी सबको मात्र 25 रुपया आपको इस पे अप्लाई करने का फी देना होगा। फी इसको नहीं कहा जाएगा, अप्लाई का प्रोसेस में जो खर्चा लगता है वो 25 रुपया आपको देना होगा। योग्यता की बात करेंगे दोस्तों तो ध्यान दीजिएगा, इस पे मांगा गया है ग्रेजुएशन, लेकिन ग्रेजुएशन में कुछ शर्तें रखी गई हैं, जैसा कि आपको हम अभी स्क्रीन में दिखा रहे हैं।
देखिए दोस्तों, यहाँ पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन दिया गया है, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर लिखा है कि वन दरोगा के पद पर सीधी भर्ती हेतु किसी अभ्यर्थी के लिए भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय से गणित, भौतिकी विज्ञान मतलब फिजिक्स, रसायन विज्ञान यानी केमिस्ट्री, इसके बाद है वनस्पति विज्ञान, जंतु विज्ञान, वानिकी, भूगर्भ विज्ञान, कृषि सांख्यिकी, पर्यावरण विज्ञान में से या दो से अधिक विषयों के साथ यदि इन सब में आपका ग्रेजुएशन है तो आप भर सकते हो, या फिर आपका कोई भी ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट है, इनमें से कोई दो ठो भी है एक्स्ट्रा में, तो भी आप इसको अप्लाई कर पाइएगा। ध्यान से देखिएगा, विषय के साथ स्नातक उपाधि अथवा अभियांत्रिकी यानी इंजीनियरिंग में स्नातक उपाधि या पशु चिकित्सा विज्ञान में स्नातक उपाधि धारित करना या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त उसके समकक्ष अर्हता धारित करना आवश्यक है। समझ में आया दोस्तों? यहां पर जितना सारा हम बताए इन सब में किसी में एक में आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए। यदि आपका उस पर नहीं है, कोई और सब्जेक्ट है, तो साइड सब्जेक्ट में आपका कोई दो ठो होना चाहिए, कोई भी दो ठो, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। साथ में यदि आपने बीटेक वगैरह किया, जैसे इंजीनियरिंग किया है, ठीक है, पशु चिकित्सा में आपने ग्रेजुएशन किया है, तो आप इसको आसानी से भर पाइएगा। समझ में आ गया?
तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा योग्यता जो भी हम बताएं, यदि आप एलिजिबल हैं तो जरूर अप्लाई कीजिएगा। जॉब लोकेशन की बात करें तो यूपी आपका जॉब लोकेशन होगा, उत्तर प्रदेश में आपकी नौकरी लगेगी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में as a sub inspector one दरोगा। समझ में आ गया? तो ये थी हमारी पहली वैकेंसी। ऑल इंडिया के महिला पुरुष दोनों इसको अप्लाई कर सकते हैं। चलिए दूसरी वैकेंसी की बात करेंगे दोस्तों, तो इसका विभाग देखिए, ये वैकेंसी निकाला गया है पुलिस विभाग में, ठीक है। पुलिस में सिविलियन पोस्ट के लिए वैकेंसी निकला है एमटीएस के लिए, मतलब इस पे आपको हथियार वगैरह चलाना नहीं होगा, आप सिविलियन पोस्ट के लिए जाओगे। इस पे एमटीएस का पोस्ट है। एमटीएस माने जैसे उस पे कई प्रकार का वैकेंसी है, जैसे कुक का वैकेंसी है, माली का है, बार्बर का है, टेलर का है, है ना, सफाई कर्मचारी का है और दफ्तरी का है, तो कई प्रकार का पोस्ट है, 10-11 प्रकार का वैकेंसी इस पे निकला है, ठीक है। ये जो वैकेंसी निकला दोस्तों, ये मेनली निकला है एसएससी की तरफ से। एसएससी आप लोग जानते होंगे, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, जो केंद्रीय कर्मचारियों को नियुक्त करता है। तो इसमें वैकेंसी निकला है दिल्ली पुलिस में, लेकिन ऑल इंडिया के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये स्टेट गवर्नमेंट की वैकेंसी नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी है। समझ में आ गया? इसको एसएससी निकाल रहा है, तो आप इसको जरूर अप्लाई कीजिएगा। देखिए टोटल पोस्ट की बात करें तो टोटल सीट की बात करें तो 1000 से प्लस आपका सीट इस पे होने वाला है। देखिए दोस्तों, ये वैकेंसी एक्चुअली 7 October 2022 को ही आने वाला था, लेकिन कुछ इश्यूज के कारण एसएससी का वेबसाइट जो नहीं खुल पा रहा था, और ये वैकेंसी जो है 1 से 2 दिनों में आपका आ जाएगा, क्योंकि कैलेंडर में 7 October को लिखा है कि आ जाएगा, ठीक है। और लास्ट डेट 31/10/2022 रखा गया है। तो ये वैकेंसी 1 से 2 दिनों में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। जब इसका वैकेंसी आउट होगा तो हम डिटेल वीडियो बना देंगे, लेकिन 1-2 दिन में आपका वैकेंसी जरूर निकलेगा। 31/10 इसका लास्ट डेट रहने वाला है, तो अप्लाई जरूर करना। एज का बात करेंगे तो 18 से लेकर के 24 साल इस पे एज लिमिट मांगा जाएगा। बाकी यदि आप ओबीसी है तो 3 साल का उम्र में छूट मिलेगा और एससी एसटी को 5 साल का उम्र में छूट मिल जाएगा। क्लियर है? चलिए इसके बाद यहाँ पर अप्लाई फी की बात करेंगे तो एसएससी का हर वैकेंसी में जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस इनको 100 रुपया लगता है, बाकी अदर को कुछ भी पेमेंट इस पे नहीं करना होता है, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे योग्यता, इस पे क्या होना चाहिए तो केवल 10वीं पास, किसी भी बोर्ड से आपने 10th पास कर रखा है, कितनों परसेंटेज है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। आप 10th पास हैं तो आप इसको इजीली अप्लाई कर पाओगे, कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। जॉब लोकेशन की बात करें तो आपकी पोस्टिंग होगी दिल्ली में। कहां पर होगी भाई?
दिल्ली में आपको नौकरी लगेगा। दिल्ली पुलिस में सिविलियन एमटीएस पोस्ट के लिए वैकेंसी निकला है, तो अपने आप में काफी अच्छी वैकेंसी होने वाली है। ऑल इंडिया के स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यदि इसका आप लोग पूरा डिटेल्ड में देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए इसकी यहां तक हो गया। वैकेंसी नंबर तीन की बात करेंगे तो यह वैकेंसी निकाला गया भारतीय मौसम विभाग की तरफ से, ठीक है। भारतीय मौसम विभाग की तरफ से यह वैकेंसी निकाला गया है। टोटल पोस्ट की बात करें तो 990 पोस्ट है। टोटल कितना है? 990 पोस्ट है। और इस वैकेंसी को कौन निकाला है? एसएससी, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से यह वैकेंसी निकाली गई है। ऑल इंडिया के महिला और पुरुष दोनों कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। एसएससी साइंटिफिक असिस्टेंट का यह पोस्ट निकाला गया दोस्तों। अप्लाई डेट की बात करें तो 30 सितंबर से इसका ऑनलाइन चालू हो चुका है। 18 October इसका अंतिम तिथि है। 18 October से पहले आप इसको भर दीजिएगा। और यदि आप 18 October के बाद देख रहे हैं इस वीडियो को तो चेक कीजिए एसएससी के वेबसाइट में कि, कि इसका डेट बढ़ाया गया है कि नहीं बढ़ाया गया, उसको चेक कर लेना, ठीक है। लेकिन 18 October इसका अंतिम तिथि होने वाला है। एज लिमिट का बात करेंगे तो देखिए मैक्सिमम एज लिमिट 30 इयर्स इस पे मांगा गया है, मिनिमम एज इस पे नहीं लिखा है। मैक्सिमम लिखा है कि 30 साल से ज्यादा आपका एज नहीं होना चाहिए। और मिनिमम एज की बात करें तो इस पे स्पष्ट लिखा है कि उन्नीस दस उन्नीस सौ बिरानवे से पहले आपका जन्मदिन नहीं होना चाहिए। समझ में आ गया? यानी आपका डेट ऑफ बर्थ उन्नीस दस उन्नीस सौ बिरानवे से पहले नहीं होना चाहिए, मतलब समझ सकते हो। यदि इसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ है तब आप इसके लिए एलिजिबल हो और मैक्सिमम थर्टी इयर्स। बाकी ओबीसी को तीन साल का छूट मिलेगा, एससी एसटी को पांच साल का उम्र में छूट मिल जाएगा। यहां तक क्लियर है। फी का बात करेंगे तो मात्र एक सौ रुपए लगेगा जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वालों को। बाकी एससी एसटी और फीमेल को कुछ भी पेमेंट इस पे नहीं करना है। योग्यता की बात करेंगे दोस्तों, इस पे योग्यता क्या चाहिए तो चलिए मोबाइल स्क्रीन में और देखते हैं।
देखिए दोस्तों ध्यान से देखिएगा, इसमें अथवा अथवा करके दो तीन तरह का एजुकेशनल क्वालिफिकेशन दिया है। यदि ये नहीं है तो ये चलेगा, ये नहीं है तो ये चलेगा, इस तरह से। देखिए essential educational qualification as on अठारह दस दो हजार बाईस, यानी अठारह दस दो हजार बाईस तक आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन हो जाना चाहिए रेडी, ठीक है। पहला bachelor's degree in science, science में आपका बैचलर डिग्री चाहिए with physics as one of the subject, physics उसमें से एक सब्जेक्ट होना ही चाहिए, या फिर कंप्यूटर साइंस, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या कंप्यूटर एप्लीकेशन, ठीक है, आपका बीएससी होना चाहिए जिसमें से physics one of the subject या फिर ये सब आपका होना चाहिए। यदि आपके पास ये वाला क्वालिफिकेशन नहीं है तो और में देखिए क्या लिखा है, diploma in electronic and telecommunication engineering from a recognised institution, university और इक्विवेलेंट, ठीक है। और इस पे भी आपको नोट में लिखा है, नोट में क्या लिखा है देखिए, देखिए note one, the qualifying degree और diploma referred above should be in first class sixty percent marks और इतना CGPA at a ten point scale. Note two लिखा है द क्वालिफाइंग डिग्री और डिप्लोमा क्या लिखा है, referred above must be of three years, तीन साल का होना चाहिए आफ्टर टेन प्लस टू, मतलब बारहवीं के बाद आपका तीन साल का वो सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके बाद है note three, the applicant must have passed ten plus two examination from a recognised board और equivalent in science with physics and mathematics, यानी पीसीएम से आपका जो क्या है आपका पास होना जरूरी है टेन प्लस टू, ठीक है। और इस पे अपीयरिंग स्टूडेंट भी अप्लाई कर सकते हैं। देखिए the candidates who have appeared in their final year of their graduation can also apply, हाउएवर they must process, मतलब आपका इतना तक आपको कंप्लीट करके देना होगा ग्रेजुएशन। यदि आप अपीयरिंग में है तो इतना तक आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाना चाहिए अठारह October तक। समझ में आ गया दोस्तों?
तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा इसका योग्यता क्या चाहिए आपको हम बता दिए। इसके बाद जॉब लोकेशन की बात करेंगे तो इस पे आपकी पोस्टिंग ऑल इंडिया में कहीं भी होगी, जहां भी भारतीय मौसम विभाग का सेंटर है वहां पर आपकी नौकरी इस पे लगने वाली है। तो 990 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकला है, तो काफी अच्छा वैकेंसी है, आप इसको जरूर से जरूर अप्लाई कर दीजिएगा। इसके बाद वैकेंसी नंबर फोर्थ की बात करेंगे तो ये निकाला गया कोर्ट में, ठीक है। ये वैकेंसी दोस्तों ऑल इंडिया के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन एक्चुअली ये वैकेंसी निकला बिहार में, बिहार सिविल कोर्ट में। टेंथ पास वालों के लिए भी है, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन सबके लिए वैकेंसी आपका होने वाला है। काफी बेस्ट वैकेंसी होने वाली, ऑल इंडिया के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। हाँ, थोड़ा सा पैसा आपको ज्यादा देना होगा। देखिए पद का बात करेंगे तो टोटल छिहत्तर सौ बिरानवे पोस्ट के लिए वैकेंसी निकला है। इस पे कई प्रकार का पोस्ट है, टोटल चार प्रकार का वैकेंसी है। क्लर्क का वैकेंसी है तैंतीस सौ पच्चीस, ठीक है। कोर्ट रीडर का वैकेंसी है ग्यारह सौ बत्तीस और स्टेनो का वैकेंसी है पंद्रह सौ बासठ और पियून जिसको चपरासी कहेंगे सोलह सौ तिहत्तर सीट के लिए वैकेंसी निकाला गया है। तो यदि सबको मिला देंगे दोस्तों तो कितना हो जाएगा, छिहत्तर सौ बिरानवे पोस्ट टोटल हो जाएगा। अप्लाई डेट का यदि बात किया जाए तो ध्यान दीजिएगा 20 सितंबर 2022 से ऑनलाइन चालू हो चुका है, 20 October 2022 इसका अंतिम तिथि है। तो 20/10/2022 से पहले आप इसको भर दीजिएगा। और यदि आप यह वीडियो 20/10 के बाद देख रहे हैं तो आप चेक कीजिए कि क्या इसका डेट बढ़ा है कि नहीं बढ़ा है, ठीक है। एज का बात करेंगे तो मिनिमम इस पे 18 और 21, कुछ कुछ पोस्ट में मिनिमम 18 मांगा है, कुछ कुछ पोस्ट में मिनिमम 21 साल मांगा है, ठीक है। जो मैट्रिक लेवल का वैकेंसी उसमें मिनिमम 18 मांगा है, जो ग्रेजुएशन लेवल का वैकेंसी उसमें मिनिमम 21 साल मांगा गया है। और मैक्सिमम एज का बात करेंगे तो 42 साल आपका मैक्सिमम एज इस पे मांगा गया है, ठीक है। अप्लाई फी का बात करेंगे तो छह सौ रुपये लगेगा जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस और बाहरी राज्य के विद्यार्थियों के लिए, अदर स्टेट वालों के लिए, ठीक है। और जो बिहार के हैं उनको तीन सौ रुपया लगेगा एससी एसटी को, समझ में आ गया। लेकिन बिहार के जनरल ओबीसी को भी छह सौ रुपया ही पेमेंट करना होगा। योग्यता के बात करेंगे तो इस पे टेंथ से लेकर के ग्रेजुएशन लेवल तक का वैकेंसी है, तो आप चेक कर सकते हैं। इसका एक एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाया है, तो आप उसको जरूर देखिएगा और अपने क्वालिफिकेशन के हिसाब से आप इसका फॉर्म जरूर अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। जॉब लोकेशन की बात करेंगे तो जॉब लोकेशन आपका होगा बिहार। कहां होगा भाई? बिहार में आपकी नौकरी इस पे होने वाली है। तो ये चार वैकेंसी जो मैंने बताई ये October में अप्लाई होने वाली सबसे बेस्ट वैकेंसियों में से है, तो आप इसको जरूर से जरूर अप्लाई कीजिएगा। यदि आप टेंथ पास हैं तो यहां आपके लिए जॉब है और दिल्ली पुलिस में भी जॉब है। और यदि आप ट्वेल्थ पास हैं तो आप टेंथ वाला वैकेंसी भी भर सकते हो और इधर टेंथ वाला भी वैकेंसी आप अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। और इसके अलावा और जो भी वैकेंसी निकलेगा या फिर निकला है तो हम उसका अलग से डिटेल्ड में वीडियो बना करके आप लोगों को दे देंगे। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके दो लाख सब्सक्राइबर जल्द से जल्द कंप्लीट कीजिए ताकि हमारा फैमिली दो लाख पहुंच जाए और आगे हम आप लोगों को ऐसे ही बराबर हेल्प करते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।